नमस्कार मैं हूँ नखमो और आप देख रहे हैं सच की परताल सच की परताल में आज बात करते हैं अमेरिका और योरोप में बैंकों पर आए संकट की और उसका क्या असर पड़ेगा दुनिया भर के बैंकों पर और भारत पर अमेरिका से शुरूवे बैंक संकट की आज अब योरोप तक पहुँचने लगी है एक बड़े इन्वेस्टर रॉबर्ट क्योसाकी ने ये भविश्यवानी की है कि योरोप का सबसे बड़ा बैंक क्रेडिट सुइस गिरने वाला है वाल स्ट्रीट अनलिस्ट है रॉबर्ट क्योसाकी इन्हें 2008 में लेमन ब्रादर्स के गिरने की भविश्यवानी करने के लिए याद किया जाता है क्योसाकी ने फॉक्स न्यूज को बताया है कि सिलिकॉन वैली बैंक डूबने के बाद अगला बड़ा घटा करम क्रेडिट सुइस बैंक का गिरना होने जा रहा है अमेरिका के सिलिकॉन वैली बैंक और सिगनिचर बैंक के हाला बिगड़ने का असर पूरी दुनिया के वित्तिय बाजार पर पड़ा है एशिया के बाजार में तेज गिरावट आई यॉरप के बाजार का और भी बुरा हाल है यॉर्प के सबसे बड़े बैंक क्रेडिट सुइस के शेरों में लगातार गिरावट का सिलसला जारी है 31 फीसिती तक शेर गिरे थे तो सवाल है कि आखिर ये गिरावट के स्थिती आई क्यूं क्रेडिट सुइस के क्योंकि Credit Suisse के सबसे बड़े निवेशक साओधी नाशनल बैंक ने अब Credit Suisse में और निवेश करने से साफ इंकार कर दिया है बैंक में सबसे ज़्यादा 9.9 फीसिदी हिस्सेदारी साओधी नाशनल बैंक की है लेकिन साओधी नाशनल बैंक ने कह दिया है कि वो इसमें और निवेश नहीं करेगा इसी बीच खुद को बचाने की आखरी कोशिश में जुटे Credit Suisse Bank ने Swiss National Bank से 50 मिलियन Swiss Franc यानी करीब 54 बिलियन अमेरिकी डॉलर का उधार लिया है बैंक को उमीद है कि सिन्वेशकों का भरोसा लोटेगा Credit Suisse Bank 166 साल पुराना बैंक है विशेशक्यों को बैंकिंग संकत के गहराने की आशंका है और आशंका ये बनी हुई है तीन अमेरिकी बैंक पहले ही ठापो चुके हैं और इसी से जुड़ा हमारा आज का सवाल है अमेरिका से यॉरप पहुचा बैंकिंग संकत क्या इस संकत का भारत पर भी बुरा असर पढ़ सकता है आपके सामने विकल्प तीन है A हां B नहीं और C कह नहीं सकते कि आपको क्या लगता है क्या ये जो संकत देखा जा रहा है अमेरिका में और यॉरप में ये जो वित्य संकत है इसकी जाल में क्या दुनिया फसेगी और इसका असर यानि कि इससे कोई भी क्या अचूता रह पाएगा भारत पर इसका क्या आसर पड़ेगा हमारे साथ इस वक्त दो महमान हैं जो इससे समझने में हमारी मदद करेंगे हमारे साथ है वरिष्ट पत्रकार आलोग जोशी जो बहुत करीब से बाजार में हो रही उथल पुतल और तमाम वित्य जानकारियों पर नजर रखते हैं और वरिष्ट अर्तशास्त्री प्रोफेसर अरुन कुमार है आलोग मैं आपसे शुरुवात में समझना चाहती हूँ कि ये जो संकट इस समय है वो कितना भयानक संकट है इससे किस तरह की उथल पुतल जो है वो आपको लग रहा है कि होगी और बैंकों पर ये संकट जो है क्यों आया है नगमा आपने जो सवाल पूछे उसके आपने तीन और वहाँ को देरे करी हैं हाँ ही और पता नहीं या कह नहीं सकते तो मेरे ख्याल है इसमें आदा हाँ और आदा नहीं है पता नहीं वjourdten तो मेरे लिए नहीं है और प्रोफिसर अरुन कुमार से जब अभी आप बात करेंगी तो वो इसका और गयरा आपको गहराई से समझाएंगे लेकिन मुझे इसके दो जवाब मैंने हा नहीं क्यों कहा कि अगर आप कहें कि SVB बैंक से क्या मारत की बैंकिंग परणाली पर कोई असर पड़ेगा उसके डूबने से सिलिकन वैली बैंक के या सिगनेचर बैंक के तो वो असर शायद नहीं पड़ने वाला था लेकिन क्या क्रेडिट सुईज के डूबने से जो अभी डूब गया में नहीं कह सकता हूँ लेकिन अगर क्रेडिट सुईज डूब जाता है तो ये बहुत जाहर तो पर बहुत गंबिर संकट होगा ये दुनिया में उसी तरह का संकट होगा जैसा लीमन ब्रदर्स के डूबने का हुआ था जिसका जिक्र भी आपने किया क्योंकि जो सिलिकोन वैली बैंक और सिगनेचर बैंक इनमें सिलिकोन वैली बैंक डूबने का कारण सिलिकोन वैली बैंक के खातों में कोई गोटाला घपला ऐसा आमला नहीं था वहां उसको रन अन्द बैंक कहते हैं ग्राकों को लगा कि शायद बैंक को नुकसान होने वाला और ये उस बैंक की अपनी कहें कि एक तरह की गलती थी टेक्टिकल गड़वर थी कि उनको एक सौदे में घाटा हुआ जिसका उन्होंने एलान कर दिया और वो एलान सुन कर बहुत से लोगों में डर फैला और उन्होंने अपना पैसा निकालना शुरू कर दिया तो वो रन अन्द बैंक हो गया और आजकल क्योंकि वहां बैंक जाके लाइन तो लगाने नहीं पड़ती है अपने अपने मुवाइल खुलिया या लैप्टॉप पर लॉगिन कीजिए और फटाक से कहिए सारा पैसा निकाल के मेरे दूसरे अकाउंट में ट्रांसर कर दो ये अचानक बहुत भेहनक मात्रा में पैसा निकलने की वज़े से वो बैंक मुसीबत में आ गया जबकि क्रेडिट सुईज का मामला कुछ अलगा है यहां और डिटर्स ने उनकी उनके खातों में उनके काम करने के तोड़ तरीकों पर गंबिर सवाल उठाय हुए थे लिप दियाए कह सकते हैं तो वो और उसके बाद वहां एक मुसीबत यह है कि वहां का जो बैंकिंग का करोबार है वो बहुत बोनस के वरों से चलता है वहां जो बड़े मैनेजमेंट के प्रोफेशनल्स हैं इनको तनख्वा बहुत कम और बोनस बहुत ज्यादा मिलता है तो वो अपना बोनस बढ़ाने के चक्कर में उनका एक तो उनका अपना इंडिविजुल परफॉर्मेंस बोनस होता है और दूसरा एक पूरी कमपनी का 70% बढ़ जाएं तो उनका बोनस वापस आ सकता है उनकी रिकवरी हो सकती है लेकिन स्वीबी से हुआ यह है कि स्वीबी की वज़े से यहां कुछ आशंकाएं पैदा हुई उसके बाद दुनिया बर में हो रही हैं बारत में जहां के बारे में का जा रहा है कि यहां बैंकिं अब लून बांट रखे हैं अपनी परफॉर्मेंस दिखाने के लिए वह असर आप दिखाए पर रहा है कि हुआ है सिस्टमिक समस्या है सिस्टमिक प्रॉब्लम है क्रडिट सुईज में हालांकि स्वीबी सेंट्रल बैंक ने कहा कि हम मदद करेंगे लेकिन स्वीबी किसी ब बैंक की बात की तो उमीद ये अगर ये करना सही है क्या कि अगर स्विस्ट नैशनल बैंक मदद करता है तो कोई उमीद बची है क्रेडिट स्विस्ट के लिए या जैसे क्यों साकी कह रहे हैं कि नहीं इस बैंक का गिरना तय है तो उनकी जो भविश्यवानी है वो आपको बरोसा करता हूं तो ये तो बरोसे का खेल है और क्योसा की जब ये वविश्वाने कर रहे हैं और साथ में आपने उनकी क्वालिफिकेशन बता दी कि साब लीमन ब्रिजर्स के डूबने की वविश्वानी उन्हों ने की थी तो अब बाजार में और आशंकाएं पहलेंगी उनका शेयर और गिरेगा हलांकि आज जब स्विश्वाने सेंट्रल बैंक की खबर आई उसके बाद से वो शेयर में 17% को उच्छा लाया लेकिन इसके बाद बाजार में इस वक्त एक और समस्या है कि दुनिया बर में मंदी की आशंका पहली हुई है महंगाई बढ़ रही ह मातनी बाद बाद भी आज़ आज़ेंगा है मेश्वार भी देख आए चाहिए धन तो मकार्ष लिए पयाँपदर एक एक पर एं आसान काम नहीं है कास तरो पर उन अर्च वस्ताओं में चाहिक में देखी नहीं है हमारे जैसे देश में महंगाई कोई बहुत अजूबी चीज नहीं है कम ज्यादा होती है ज्यादा महंगाई में परिशान होते हैं लेकिन हम लगातार महंगाई देखते आ रहे हैं इसलिए हम अतने परिशान नहीं होते हैं प्रोफेसर आरुन कुमार, बर साल आप पहले सुपर स्टोर में जाईए तो इतने सो आइटम पिछले साल से सस्ते मिल रहे हैं, ऐसे बोर्ड मिलते थे, आज की तारिक में हर चीज पिछले महिने से बहंगी हो गई है, तो बड़ी मुसीबत फैली हुई है, और ये बैंकिंग सिस्टम पे इसका दबावाना बिल्कुल रहे है, मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि प्रोफेसर आरुन कुमार, भारत में भी ये डर जो है, वो सही है कि भारत पर भी असर पड़ेगा, जो हम देख रहे हैं कि सिलिकॉन वाली बैंक में हुआ, या क्रेडिट स्विस में हुआ, या बैंकिंग के लिए कितना वॉलटाइल ये समय है दुनिया भर में, इसका क्या असर आम लोग अगर ये सवाल पूछें, हम सोच देख सकते हैं, आशन का हो सकती है, किसका असर पड़ेगा क्या भारत की बैंकिंग सिस्टम है, जो काफी रेगुलेटर है, जैसे कि दुनि अमरीका में गिरावट होती है, तो दुनिया भर के मार्केट में गिरावट हो जाती है, तो इस समय क्या अमरीका में पर अमरीका में इस समय क्योंकि वहां पर FDIC है, Federal Deposit Insurance Corporation, वह धाई लाग डॉलर तक तो आपका इंसूर करती है, उसके उपर इंसूर नहीं करती, तो मैंने सुना है कि पिछले 2-3 दिनों में बहुत साइट लोगों ने जिनका पैसा जादे था, उन्होंने छोट-छोटे बैंकों से पैसा निकालके बड़े बैंकों में डालना शूरू कर दिया है, यह जो असर हुआ है, इससे बहुत सारे छोटे बैंकों पर असर पढ़ने वाला ह है कि उनको एक-दो साल से परिशानी वहाँ पर चल रही है क्रेडिट सुइस में तो उसकी ऑलरी साख जो थी वो कम हो गई थी तो इसलिए क्रेडिट सुइस जैसा बैंक वहाँ पर भी डूबने के असार बढ़ते चले जा रहे हैं क्योंकि जो सेंट्रल बैंक है वो इतना नह में डिपॉजिटेड है पर अगर और छोटे बैंक भी जब कॉलाप्स करते हैं तो वहाँ पर इतने पैसा नहीं होगा तो उससे जब जब अमरीका में या योरोप में वहाँ पर परिशानी होगी तो हमारे बैंकों में भी ये बात पहल जाएगी कि यहां पर भी हमें अपन डालना शूरू करेंगे इसका अफर जब छोटे बैंकों पर पड़ेगा रिजनल बैंक जो हमारे हैं वो अलड़ी आपने देखा पिछले तीन साल में कि दो बैंक डूप गए उनका पैसा जल जो पॉलिक का पैसा जो वहाँ पर फंस गया था तो छोटे बैंकों से निकालन के चांस बढ़ गए हैं तीसरी बात यह कि उससे investment पर असर पड़ेगा investment पर जो असर पड़ेगा उससे हमारी growth पर असर पड़ेगा जब growth पर असर पड़ेगा उसका द्वारा असर banking सेक्टर पर और financial सेक्टर पर होगा तो यह 3-4 channel है जिसके जरीये से जो बाहर का जो जाफरा तफरी है उसका असर भी हमारे देश में आ जाएगा इसलिए हमको अभी से planning करके रखनी पड़ेगी हमारे Central Bank जो Reserve Bank of India है उसको यह planning करके रखनी पड़ेगी कि जब यह जह चीजें होंगी तो किस प्रकार से act करेगा उसी तरह हमारे सरकार को fiscal policy में भी जह वह करना पड़ेगा कि किस प्रकार की fiscal policy हो जिससे कि इसका एफेक्ट मिनिमाइज हो सके एफेक्ट तो पूरा नहीं खतम होगा पर मिनिमाइज हो जिससे कि हमारी अर्थवस्ता पर असरना पड़े और खासकर जो गरीब इस सिस्टम इतना जादा इंटरलिंक्ट है दुनिया भर में कि असर ना हो ये हो नहीं सकता लेकिन हाँ इस असर को कैसे कम किया जा सके इसके लिए कम से कम जो इमर्जिंग मार्केट है या भारत जैसे देश है जहापर बैंकिंग सिस्टम में रेगूलेशन काफी है वहाँ देखना होगा कि किस कतरे के कदम उठाएंगे हम ताकि इस असर को लोगों पर जो बुरा असर पड़ेगा उसको हम कम से कम कर सके धनवाद आपका प्रोफेसर आरुन कुमार और आलोग जोशी हमार साथ जुड़ने के लिए समझाने के लिए कि जो अमेरिका और यॉरप के बैंकों में हो रहा है उसका क्या असर यहां पढ़ सकता है भारत में और दुनिया की जो अर्थवेवस्ता है उस पर क्या असर इसका पढ़ रहा है तो इस वक्त एक ब्रेक लेंगे हम और उसके बाद सच कमीचे सच की परताल में हमारा आज का सवाल यह है अमेरिका से यॉरप पहुंचा बैंकिंग संकट क्या इस संकट का भारत पर भी पुरा असर पढ़ सकता है जिसमें से 83 फीसदी लोगों का मानना है कि इसका असर भारत में भी अर्थ व्यवस्ता पर भारत की बैंकिंग सिस्टम पर पढ़ेगा इस से कोई अजूता नहीं रह सकता इस संकट का भारत पर भी असर पढ़ सकता है और 13 फीसिदी लोगों का मानना है कि ऐसा नहीं होगा 4 कीस पर, 4 फीसिदी कीस पर कोई राय नहीं है लेकिन अमेरिक और यॉरप के बैंकों में जो हो रहा है उससे उथल पुथल है तमाम दुनिया की अर्थ व्यवस्था पर दुनिया की बैंकिंग व्यवस्था पर आज सच्छी परताल में इतना ही नमस्कार